हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, बहुत दिनों से कमेंट आ रहा था कि पेट्रोल चैनसॉ मशीन होती है जो शोमास्टर कंपनी की, उसमें कौन सी कंपनी का आप ब्लॉक डालते हो? तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में ब्लॉक डाल के भी बताऊँगा और ब्लॉक की कैसे सेटिंग करते हैं, कार्बोरेटर की कैसे सेटिंग करते हैं वो भी बताऊँगा। तो दोस्तों क्या करेंगे, ये जो शोमास्टर की मशीन है इसके अंदर ये बीएससी पावर का ओरिजिनल ब्लॉक डालेंगे। ये देखो बीएससी पावर का है, वो बहुत ही शानदार ब्लॉक आता है, अच्छी क्वालिटी का ब्लॉक आता है और ये जो ब्लॉक है ये चलता भी अच्छा है और गर्म भी बिल्कुल नहीं होता है। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी जो पैकिंग है इस पैकिंग को इसके अंदर खोल के और डाल लेंगे। ये इसलिए डाल रहे हैं कि कोई जी कुछ भी जो पार्ट्स है वो इसके अंदर लगाते समय और भूले नहीं। ये देखो दोस्तों, अब दोस्तों क्या करेंगे, इसकी जो रिंग्स है वो दो रिंग्स है वो हमने निकाल लिए। ये देखो दोनों रिंग्स है वो निकाल लिए दोस्तों। और इसके अंदर ये एक कड़ा दिया हुआ है, ये देखो ये भी हमने क्या करना है, इसको भी खोल लेना है। और क्या है, दो सर्कलिप दी हुई है, आपको मैं बताऊँगा कि सर्कलिप कौन सी होती है। ये देखो दोस्तों, ये सर्कलिप होती है, इस सर्कलिप को भी निकालेंगे और निकाल के फिर क्या करेंगे, इस डिब्बे के अंदर डाल लेंगे। ये देखो डिब्बा दिया हुआ है, इस डिब्बे के अंदर डालेंगे। डिब्बे के अंदर डाल लिए दोस्तों। और ये है पिस्टन। आप ऐसे जानते हो कि पिस्टन क्या होता है। पिस्टन के अंदर एक बेरिंग दिया होता है। ये बेरिंग, ये जो पिस्टन है, पिस्टन के नीचे की साइड में जो सेट करेंगे उस टाइम लगेगा। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसकी जो पैकिंग है इस पैकिंग को खोलेंगे। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, लास्ट तक देखोगे तो ये ब्लॉक कैसे डालते हैं वो आपके सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर जो पैकिंग है इस पैकिंग को चारों तरफ से खोल लेंगे। ये देखो पैकिंग है, इस पैकिंग को चारों तरफ से खोल लेंगे और खोल के अब दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर देख लेंगे कि कुछ भी इस जो पिस्टन है, इस पिस्टन का जो एल्यूमिनियम है कुछ भी डस्ट वस्ट इसके अंदर तो नहीं है ना, वो सबसे अच्छे अच्छे से चेक कर लेंगे। और इस जो पिस्टन है, इस पिस्टन के अंदर जो सब कुछ है वो चेक कर लेंगे दोस्तों। दोस्तों चेक कर लेंगे। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये एक बोबिन दिया हुआ है, इसको बोबिन बोलते हैं। तो ये जो बोबिन है, इस बोबिन के अंदर थोड़ा सा ग्रीस लगाना है सबसे पहले। ये देखो जो ग्रीस है वो ग्रीस भी अच्छी क्वालिटी का है, ठीक ठाक है, अच्छा है। ये देखो इस ग्रीस को अच्छे से लगा लेना है। ये ग्रीस इसलिए लगा रहे हैं कि कहीं से लीकेज वीकेज नहीं रहे। अब दोस्तों क्या करेंगे, ये जो बोबिन है इस बोबिन को अच्छे से लगा देंगे और लगा के फिर क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर दो एलन की पेच दी हुई है, दोनों एलन की पेच है वो इस बोबिन के लगा देंगे। ये देखो दोनों के बराबर से लगा देंगे और बराबर से लगा के फिर क्या करेंगे, इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। टाइट ज़्यादा भी नहीं करना है क्योंकि ज़्यादा टाइट करोगे तो ये अंदर से टूट जाएगा, तो आपको ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है। इसको नॉर्मल नॉर्मल से टाइट कर देना है। जब तक ये फुल टाइट नहीं हो तब तक इसको टाइट कर देना है, वरना ये अंदर ज़्यादा टूट जाएगा, क्योंकि ज़्यादा टाइट करोगे तो ये टूट भी सकता है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, ये जो बोबिन है इस बोबिन को अच्छे से टाइट कर ले, पूरे को अच्छे से टाइट कर लिए।
अब दोस्तों आगे मैं आपको बताऊँगा कि आगे आपको क्या करना है। इससे पहले सबसे पहले बोबिन है, ये बोबिन पूरा टाइट नहीं हुआ है तो माइनस वाला स्क्रू ड्राइवर करके और जो बोबिन है इस बोबिन को अच्छे से टाइट कर लेंगे। ये देखो दोस्तों, इस बोबिन को अच्छे से टाइट कर लिया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है आगे देखना है, आगे मैं आपको बताऊँगा कि आगे आपको क्या करना है। ये देखो दोस्तों, ये जो पिस्टन है, इस पिस्टन है, इस पिस्टन को क्या करेंगे सबसे पहले, ये देखो पिस्टन को ले लिया है और इसके अंदर जो नीचे जो ऑयल सील लगी हुई होती है, ये देखो ये इसके अंदर सील लगी हुई है। सील से पहले दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर थोड़ा ऑयल डालेंगे। ये देखो दो दो चार चार बूंद ऑयल डालेंगे। ये ऑयल इसलिए डाल रहे हैं कि जब भी सबसे पहले पिस्टन चलेगा तो ये कहीं भी स्क्रैच ना हो और इसके अंदर जो भी कचरा है वो कचरा भी अंगुली के साथ निकल जाए। और ये जो ऑयलिंग है, ऑयल से क्या होता है कि थोड़ा एकदम प्लेन हो जाता है, वो पिस्टन है वो कंप्रेसर अच्छा बनाता है और पिस्टन कहीं भी डैमेज वगैरह कुछ नहीं होगा। अब दोस्तों क्या करना है, ये जो रिंग है इस रिंग को लगाएँगे। तो सबसे पहले रिंग लगाने का तरीका ये है कि इसका जो लॉक है वो लॉक इस लॉक के अंदर मिल जाना चाहिए और मिलके क्या करना है, सबसे पहले पिस्टन को इस तरह लगा देना है। रिंग को लगा दिया दोस्तों। अब दूसरे वाली जो रिंग है उस रिंग को भी अच्छे से लगा देंगे। ये देखो इसका लगाने का तरीका भी वही है कि इसको ऐसे घुमा के और घुमा के दोस्तों फिर क्या करना है आपको, इसको अच्छे से इस तरह कर देना है। ये देखो दोस्तों इस पिस्टन को भी अच्छे से सेट कर दिया है। अब दोस्तों आगे क्या करना है, आगे मैं बताऊँगा। दोनों रिंग है, दोनों रिंग को अच्छे से सेट कर दिया है। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर एक साइड में इस सर्कलिप डालेंगे। सर्कलिप इस तरह डाल देंगे, तीर का निशान है वो आगे की साइड में रहना चाहिए और जो हमारी साइड है उस साइड में इस सर्कलिप को डालना है। ये देखो दोस्तों, तो क्या करना है, इस सर्कलिप को ऐसे करके और नोज़ प्लास ले लेना, नोज़ प्लास को लेके फिर ऐसे घुमा के और इसको क्या करना है इस तरह आराम से, और आंखों की भी सेफ्टी रखनी है, आंखों में कुछ चश्मा वगैरह लगा लेना है क्योंकि इसे उछल के आंख का नुकसान कर सकती है। तो क्या करना है, चश्मा लगा के और इस सर्कलिप को इस तरह से लगा देना है। ये देखो दोस्तों सर्कलिप को अच्छे से लगा दिया है। अब दोस्तों क्या करेंगे, आगे मैं आपको बताऊंगा कि सर्कलिप लगाने के बाद में इसके ऊपर भी थोड़ा ऑयलिंग कर देना है अच्छे से। ये देखो इसके अंदर दो दो चार चार बूंद करके और ऑयलिंग लगा देना है। दोस्तों इसके अंदर ऑयल लगा दिया है। अब ऑयल लगाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, जो पिस्टन है इस पिस्टन के अंदर जो तीर का जो निशान है वो जो बोबिन के जस्ट आगे वाला जो साइलेंसर वाला हिस्सा है उस साइड में रहना चाहिए और तीर का निशान लगा के फिर क्या करना है, इसको अच्छे से सेट कर देना है दोस्तों। ये देखो दोस्तों अंगूठे की सहायता से इसको अच्छे से दबा देना है। अब दोस्तों क्या करना है, इसके अंदर जो सील होती है ये सील लगा देनी है। ये सील इसलिए लगाते हैं कि कहीं भी पेट्रोल वगैरह कुछ भी हो वो लीकेज ना हो और जो पिस्टन है इस पिस्टन का बिल्कुल भी नुकसान ना हो। तो दोस्तों क्या करना है, अंगुली की सहायता से इसको अच्छे से लगा देना है। ये देखो दोस्तों ये जो सील है इस सील को अच्छे से सेट कर दिया है। इस सील को अच्छे से सेट करने के बाद में दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा। अब आपको ध्यान देना है कि क्या करना है। सबसे पहले इसको ऐसे घुमा के चेक कर लेना है, पेट्रोल मशीन को अच्छे से साफ कर लेना है और साफ करके फिर क्या करना है, इसको नीचे कचरा वगैरह जो भी है वो नीचे फेंक देना है।
अब दोस्तों क्या करना है, एक हमारे जो हाथ है उसको अच्छे से साफ़ कर लेना है, साफ़ हाथ करके और फिर क्या करना है, साफ़ हाथों से इसके अंदर दो लोग दिए हुए होते हैं। ये देखो इस तरह के दो लोग होते हैं और एक होता है बेरिंग। ये सबसे पहले इसके अंदर बेरिंग लगा दिया। दोस्तों करना क्या है, ये जो बेरिंग है इस दोनों बेरिंग के ग्रीस लगा के और इस क्या करना है, इस लो को अच्छे से लगा देना है। ये देखो दोस्तों अच्छे से इस लो को लगा दिया है। अब आपको दोस्तों क्या करना है, ये जो ग्रीस इसलिए लगा रहे हैं कि जो लोक है वो साइड भी ना गिरे, इसलिए जो ग्रीस है वो लगा रहे हैं। दोस्तों ग्रीस लगा दिया है। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये जो पिस्टन है इस पिस्टन के अंदर ये जो लोक है ये लगा देंगे। ये देखो ये लगा दिया है। और अब क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर जो बेरिंग है इस बेरिंग के बीच में इसको अच्छे से लगा देना है और बेरिंग के बीच में अच्छे से लगा के और फिर क्या करना है, ये देखो इस जो कड़ा है इस कड़े को अच्छे से बेरिंग के अंदर धीरे धीरे डाल देना है। ये देखो धीरे धीरे डल रहा है, एकदम फ्री एकदम फ्री धीरे धीरे सेटिंग कर देनी है और अंदर डल गया है। देखो दोस्तों इसको अंदर डालने के बाद में इसके अंदर सर्कलिप डालेंगे। ये देखो एक सर्कलिप पहले लगा दी थी और दूसरी सर्कलिप अब लगाएँगे। आपको पता ही होगा कि सर्कलिप क्या होती है, मैंने बताया था जो अंदर लो लोक लगता है, जो कड़ा के जो आगे लोक लगता है उसको सर्कलिप बोलते हैं। अब दोस्तों क्या करना है आपको, ये जो सर्कलिप है इस सर्कलिप को अच्छे से लोक प्लायर की सहायता से अच्छे से इसको, इस सर्कलिप को अच्छे से यहाँ लोक लगा देना है। ये देखो दोस्तों ये जो पिस्टन है इस पिस्टन के अंदर इस लोक को अच्छे से लगा देना है। ये देखो पिस्टन के अंदर अच्छे से लोक को लगा के और फिर क्या करना है, ये देखो इस प्लायर की सहायता से अच्छे से लोक को सेट करके और घुमा के देख लेना है। दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे जो पिस्टन है इस पिस्टन के अंदर अच्छे से जो ब्लॉक है ये अच्छे से सेट हो गया है। ये देखो ये जो सर्कलिप है सर्कलिप भी अच्छे से सेट हो गई है। दोनों साइड हमने सर्कलिप देख लेना है और इसके नीचे की साइड में जो बेरिंग था उस बेरिंग को भी अच्छे से देख लेना है और बेरिंग को अच्छे से देख के फिर इसको अच्छे से सेट कर देना है दोस्तों। अब दोस्तों क्या करना है, इसको धीरे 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 इसको अंदर की साइड में, ये देखो अंदर की साइड में धीरे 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 और इसको सेटिंग कर देना है। ये देखो इस तरह धीरे धीरे इसको सेटिंग कर दी है दोस्तों। इसकी धीरे धीरे सेटिंग करने के बाद में आपको क्या करना है, जो किक है इस किक को अच्छे से सेट कर देना है। किक को अच्छे से सेट करने के बाद में दोस्तों क्या करना है, ये चार एलन की पेच दी हुई है, चारों एलन की पेच को, ये देखो चारों एलन की पेच है और चारों एलन की पेच को, ये जो एलन की इस एलन की को ग्रीस में लगा के और इस एलन की पेच को पकड़ लेना और पकड़ के इसके अंदर की साइड में, इसके अंदर चार एलन की पेच है, चारों एलन की पेच को एलन की सहायता से अच्छे से टाइट कर देना है। ये देखो एलन की सहायता से अच्छे से टाइट कर दिया है। अब दूसरे वाला जो पेच है उसको भी अच्छे से एलंकी की सहायता से टाइट कर देना है। दो पेच सबसे पहले आमने सामने की टाइट करनी है, उसके बाद में फिर से आमने सामने के पेच है वो टाइट करने हैं। ये देखो दोस्तों आमने सामने के पेच है वो टाइट कर दिए। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर ये देखो ये जो पिस्टन है, इस पिस्टन जो अंदर है, अंदर एक और और ये जो किक पैनल है, इसको अच्छे से घुमा के और जो पिस्टन है वो अच्छे से चेक कर देना है। और अब क्या करना है, ये जो पीछे वाला एलन की पेच है इसको भी अच्छे से लगा देना है और अच्छे से लगा के और फिर क्या करना है, चारों एलन की पेच को अच्छे से पूरे को टाइट कर देना है। ये देखो दोस्तों, चारों एलन की पेच को अच्छे से टाइट कर दिया है। चारों पेच को अच्छे से टाइट करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, उसके बाद मैं आपको आगे बताऊँगा कि क्या करना है। तो आगे आप वीडियो में बने रहिए और वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि शुरू से लास्ट तक वीडियो को देखोगे तो आपके अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये देखो दोस्तों, पिस्टन को अच्छे से सेट कर दिया है। अब दोस्तों आगे क्या करना है, ये एक लेना है। ये देखो, ये जो होता है ये पार्ट्स है, ये इस ब्लॉक पिस्टन के आगे की साइड में ये जो बोबिन है, इस बोबिन के अंदर पाइप लगा के और इसको अंदर की साइड में लगा देना है। ये देखो, इसको इस तरह अंदर की साइड में लगा देना है। अंदर की साइड में दोस्तों लगा के और फिर क्या करना है, आपको दो एलन की पेस्ट लेना है। ये देखो, दो एलन की पेस्ट लेना है और एलन की पेस्ट लेके फिर क्या करना है, ये जो पार्ट्स है इस पार्ट्स के दोनों साइड में इस एलन की पेच को लगा देना है। अब दोस्तों क्या करना है, इसके अंदर जो दो एलन की पेच है, दोनों एलन की पेच को अच्छे से टाइट कर देना है दोस्तों। दोनों एलन की पेच को अच्छे से टाइट करके और फिर क्या करना है दोस्तों, आगे मैं आपको बताऊंगा। आगे वीडियो पे बने रहना, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना। अभी भी आपके अच्छे से समझ में नहीं आया तो लास्ट तक देखना। लास्ट में मैं आपको इसको स्टार्ट करके भी बताऊंगा कि मशीन को स्टार्ट कैसे करते हैं, इसकी कार्बोरेटर की सेटिंग कैसे करते हैं, इसका जो नीचे वाला फिल्टर है उसको साफ कैसे करते हैं, वो सब कुछ मैं आगे आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और अब क्या करना है दोस्तों, इसके अंदर ये जो गत्ता है, ये देखो ये कागज़ का लगा हुई है, ये क्या काम करता है आपको पता है, ये करता है इसके अंदर बिल्कुल भी कचरा ना जाए अंदर की साइड में। तो इस सील को भी अच्छे से लगा देना है। ये पैकिंग दी हुई है, इस पैकिंग को भी अच्छे से लगा देना है। और इस पैकिंग को अच्छे से लगा के दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा कि आगे क्या करना है। अब दोस्तों आगे क्या करना है, इसके अंदर जो बोबिन है, इस बोबिन को अच्छे से स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसको अच्छे से चारों तरफ से सेट करके और बाहर की साइड में निकाल लेना है। ये देखो, इसको बाहर की साइड में अच्छे से निकाल लेना है दोस्तों। इसको अच्छे से निकाल लिया है, अच्छे से सेट कर लिया है। इसको अच्छे से सेट करने के बाद में दोस्तों क्या करना है, एक अच्छा सा लॉक होता है, ये देखो ये पीतल का लॉक होता है। वो पीतल का लॉक मैं आपको बताऊंगा कि पीतल का लॉक कौन सा होता है, वो आप बिल्कुल मत भूल जाना कि पीतल का लॉक। कई बार क्या होते हैं, पिस्टन डालते समय ये जो इसके अंदर पीतल का लॉक है, उस पीतल के लॉक को भूल जाते हैं। तो उस पीतल का लॉक है उसको अच्छे से लगना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको दिखाऊंगा पीतल का जो लॉक है वो कौन सा होता है, मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों ये देखो, ये पीतल का लॉक है। तो क्या करना है, इसके भी अच्छे से ये देखो ये ग्रीस लगा देना है और अच्छे से ग्रीस लगा के और फिर क्या करना है, इस लॉक को अच्छे से सेट कर देना है। ये देखो दोस्तों, इस लॉक को अच्छे से सेट कर दिया है।
इस लॉक को अच्छे से सेट करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, ये कार्बोरेटर लेना है। ये देखो कार्बोरेटर, आप जानते हो कार्बोरेटर क्या होता है। ये देखो ये कार्बोरेटर, ये जो पेट्रोल चेनसो मशीन होती है इसका हार्ट होता है, ये हार्ट की तरह इसका काम करता है। तो इस कार्बोरेटर को अच्छे से साफ कर लेना है। ये देखो ये जो बोतल है, इस बोतल के अंदर पेट्रोल डला हुआ है। इस पेट्रोल से इस कार्बोरेटर को सबसे पहले अच्छे से साफ कर लेना है। अच्छे से देख दो कितना क्लीन हो गया है। इसको अच्छा साफ होने के बाद में क्या करना है, इसके अंदर ये देखो ये पाइप दी हुई है, ये पेट्रोल की पाइप दी है, तो एक नीचे पाइप दी हुई है और दो आमने सामने पाइप दी हुई है। नीचे वाली जो पाइप है वो ये देखो पाइप लगा दी है। अब दोस्तों क्या करेंगे, इसके अंदर एक अंदर से पाइप आई है, इससे पहले इसका जो लॉक है इस लॉक को अच्छे से लगा देना है। ये देखो ये जो लॉक है वो रेस सेटिंग का है, रेस लगाने का लॉक है। इस लॉक को अच्छे से लगा दिया दोस्तों। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये जो पाइप है इस पाइप को अच्छे से इसके सामने लगा देना है। जो आगे वाली जो पिस्टन के अंदर से पाइप आई थी वो ऊपर की साइड में लगती है और जो नीचे से जो टंकी वाली तेल वाली पाइप है वो इस साइड में लगती है। ये देखो अच्छे से इस पाइप को पूरे को लगा देना है और पाइप को अच्छे से चेक भी कर लेना है कि कहीं से पाइप है वो लीकेज तो नहीं है ना, क्योंकि लीकेज पाइप होगी तो पेट्रोल चेनसो मशीन है वो बिल्कुल भी चलेगी नहीं और स्टार्ट भी नहीं होगी। अब दोस्तों क्या करना है, इस कार्बोरेटर के जो ऊपर वाला जो सिस्टम होता है लगाने का उसको भी अच्छे से साफ कर लेना है। देखो पेट्रोल से अच्छे से साफ कर लेना है और इसको अच्छे से साफ करके, इसको अच्छे से साफ करके और इसके अंदर दो पेस्ट लगा देना है और इसके अंदर दो पेस्ट लगा के फिर क्या करना है दोस्तों, कार्बोरेटर की सहायता इसको अच्छे से लगा देना है। ये देखो इसको अच्छे से कार्बोरेटर लगा दिया है। अब दोस्तों क्या करना है, दोनों पेज है, दोनों पेज को अच्छे से सेटिंग कर देनी है। और अब दोस्तों आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसके दोनों आमने सामने कहीं भी जगह पाइप ही नहीं रहनी चाहिए और इसके बीच में कुछ भी बीच में जो नीचे वाला प्लास्टिक का गुटका है वो बीच में नहीं रहना चाहिए। अच्छे से इसकी जो कार्बोरेटर की सेटिंग है वो अच्छे से होनी चाहिए। यहाँ ये देखो कार्बोरेटर की सेटिंग है वो अच्छे से हमने कर दी है। पूरी कार्बोरेटर की सेटिंग करने के बाद में दोस्तों क्या करना है, ये जो एलन की पेच है इस पे दोनों एलन की पेच को पूरे को अच्छे से टाइट कर देना है। पूरे को जब तक ये टाइट ना हो तब तक इसको टाइट करना है, ज़्यादा भी टाइट नहीं करना है क्योंकि ज़्यादा टाइट करोगे तो ये जो प्लास्टिक के आर पार पेज निकल जाएगा और प्लास्टिक का जो है ढक्कन है बाहर हो जाएगा और नुकसान हो जाएगा। तो इसको ज़्यादा भी टाइट नहीं करना, नॉर्मल सा टाइट कर देना है। आपको एहसास हो जाना चाहिए कि रियल में थोड़ा बहुत टाइट हो गया है, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये पूरा टाइट कर दिया है। इसको पूरा टाइट करने के बाद में दोस्तों क्या करना है, ये जो इसके ऊपर प्लग दिया हुआ होता है, मैं आपको बताऊंगा ऊपर का जो ढक्कन है वो बाद दिखाऊंगा, उससे पहले मैं आपको स्टार्ट करके बताऊंगा कि स्टार्ट हो रही है या नहीं हो रही है। तो आपको स्टार्ट करके देखो, ये देखो दोस्तों ये जो रेस सेटिंग है वो अच्छी से सेट हो रही है। रेस सेटिंग में कोई प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है और जो रेस सेटिंग वो अच्छे से कर दी है। ये देखो दोस्तों एक बार और चेक कर लेना है कि टाइट हुआ या नहीं हुआ है।
अब क्या करेंगे दोस्तों, इसके आगे की साइड में साइलेंसर है, उस साइलेंसर को लगाएँगे। ये देखो, ये साइलेंसर है, इस साइलेंसर को अच्छे से लगाएँगे। इस साइलेंसर को दोस्तों अच्छे से लगा दिया है और इस साइलेंसर को अच्छे से लगाने के बाद में दोस्तों आगे मैं आपको बताऊँगा इसका जो आगे का जो साइलेंसर है, इस साइलेंसर के अंदर ये देखो इसको लगा देंगे। अब मैं आपको बताऊँगा कि साइलेंसर होता कौन सा है। तो दोस्तों आपको मैं साइलेंसर दिखाऊँगा। ये देखो इसका साइलेंसर है, वो ये होता है। तो इस साइलेंसर को इसको अच्छे से लगा देना है और इसके दो पेच दिए होते हैं और दो एलन की पेच दिए होते हैं। तो उसको क्या करना है, सबसे पहले टाइट कर देना है। और उससे पहले क्या करना है, इसकी जो प्लेट है, इस प्लेट को अच्छे से लगा देना है और प्लेट को अच्छे से लगा के दोस्तों, और अब क्या करना है, इसके अंदर दो जो उस पर वाले पेच है, इस ऊपर वाले पेच को अच्छे से लगाना है। ये देखो दोस्तों, ऊपर वाले जो पेच है, इस पेच को अच्छे से लगा देना है और पेच से अच्छे से लगाने के बाद में दोस्तों, आगे मैं आपको बताऊँगा कि आगे क्या करना है। आगे आपको एलन की पेच है, इस एलन की पेच को अच्छे से टाइट कर देना है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, एलन की पेच है, एलन की पेच को बराबर बराबर से अच्छे से टाइट कर देना है और एलन की पेच को अच्छे से टाइट करने के बाद में आगे मैं आपको इसको स्टार्ट करके बताऊँगा कि मशीन वो स्टार्ट कैसे होती है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना और इससे पहले उसके बाद में क्या करना है, इसका जो ऊपर वाला कवर है, इस ऊपर वाले कवर को लगाएँगे। उससे पहले क्या करना है, इस पलक है, इस पलक को अच्छे से लगा देंगे। पलक को अच्छे से लगा दिया दोस्तों और पलक को लगाने के बाद में क्या करेंगे, इसका जो ऊपर वाला कवर है, इस ऊपर वाले कवर को अच्छे से लगा के और इसके चार एलन की पेज दिए होते हैं। ये देखो चार नहीं छह एलन की पेज दिए होते हैं, छह एलन की पेज को अच्छे से लगा देना है और छह एलन की पेज को अच्छे से लगा के और टाइट कर देना है। अब दोस्तों क्या करना है, इसका जो पलक है इस पलक को लगाएँगे। तो पलक को लगा देना है। ये देखो इस पलक को अच्छे से लगा के इस पलक है, इस पलक को अच्छे से टाइट कर देना है।
अब दोस्तों क्या करना है?
ये देखो ये पलक दिया हुआ है, इस पलक को अच्छे से टाइट कर देना है और फिर क्या करना है, पलक पाना, इस पलक पाने की सहायता से इसको अच्छे से पूरे को टाइट कर देना है दोस्तों। ये देखो दोस्तों पलक पाना की सहायता से इसको अच्छे से टाइट कर दिया है और इसको टाइट करने के बाद में दोस्तों मैं आगे बताऊँगा कि आगे क्या करना है। तो इसको पूरे को टाइट कर देना है अच्छे से। दोस्तों इसको पूरे को अच्छे से टाइट कर दिया है। अब दोस्तों क्या करना है, ये जो मैग्नेट वाला सिस्टम है, ये देखो मैग्नेट वाला सिस्टम को इसको लगा देना है। ऊपर कवर को लगा दिया है। उसके बाद में दोस्तों क्या करेंगे, इसके ऊपर ये जो है हैंडल है, इस हैंडल को अच्छे से लगाएँगे। तो हैंडल को लगाने के लिए दो पेज नीचे दिए हुए हैं और दो पेज साइड में दिए हुए हैं, तो चार पेज को लगा देना है। चार पेज को अच्छे से लगा देना है और चारों पेज को अच्छे से लगाने के बाद में दोस्तों आगे मैं आपको बताऊँगा कि आगे आपको क्या करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, ये जो हैंडल है, इस हैंडल के चार जो स्क्रू दिए हुए हैं और चारों स्क्रू को सबसे पहले टाइट करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, इसके जो साइड वाले पेच है, इस साइड वाले पेच को अच्छे से टाइट कर देंगे दोस्तों। ये देखो एक पेज मैंने टाइट कर दिया है। अब क्या करेंगे, इसके अंदर तीन पेज और रह गए, तो क्या करना है, तीनों पेज को टाइट कर देना है। और फिर क्या करना है, इसका साइड कवर। दोस्तों यहाँ ध्यान रखना है कि साइड कवर आपको लगाना ही है, चेन पत्ता वो लगाओ या मत लगाओ, लेकिन साइड कवर लगाना है, क्योंकि कई बार क्या होता है स्टार्ट करते समय जो गिर आ रही है वो उछल के कहीं भी नुकसान हो सकता है। तो आपको क्या करना है, कभी भी आप स्टार्ट करो तो इसका जो साइड कवर है, इस साइड कवर को लगा के फिर ही स्टार्ट करें, अन्यथा इसके अंदर नुकसान हो सकता है।
अब दोस्तों क्या करना है, इस बोतल है, इस बोतल के अंदर पेट्रोल है, पेट्रोल सबसे पहले ऑयल लगाना है। ऑयल इसके अंदर इसलिए लगाते हैं क्योंकि इसके अंदर चैम्बर का कोई सिस्टम नहीं होता है। बाइक वगैरह होती है उसमें चैम्बर लगा हुआ होता है, लेकिन इसमें चैम्बर नहीं लगा हुआ होता, तो इसके अंदर ऑयल लगता है, तो ऑयल वो पिस्टन के साथ में चलता है। तो अब दोस्तों इसके अंदर ऑयल लगा लिया है। अब दोस्तों मैं आपको इसको स्टार्ट करके बताऊंगा कि इस मशीन को स्टार्ट है वो कैसे करते हैं।
हेलो। हम्म।
तो सबसे पहले इस प्लग को बाहर निकालेंगे और प्लग को बाहर निकालेंगे उसके बाद में क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर सबसे पहले इसके अंदर किक देंगे। तो देखो किक दे दिया है, अभी भी स्टार्ट नहीं हो रही तो एक बार प्लग को पूरा बाहर निकालना है और अभी ये स्टार्ट हो जाएगी। इस तरह आप भी दोस्तों इसको स्टार्ट करके और फिर इसका ये सिस्टम है इसको डाल सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके।